हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। गाइस, आज मैं आपके लिए ऐसे amazing kitchen tips या baking tips लेकर आई हूँ जो आप केक बनाते हैं ना, उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं गाइस, क्योंकि आज मैं आपके साथ ऐसे अनोखे tips शेयर करूँगी जिसके पास केक बनाने का कोई भी सामान नहीं है। अगर जस्ट मन में आया और केक बनाना चाहते हैं, कोई भी सामान नहीं है, तो भी आप इस तरह के परफेक्ट केक घर पर ही बना सकते हैं। कैसे बनाने हैं वही सारी छोटी-छोटी बातें और बहुत सारी tips आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, आखिर तक देखिएगा, एंड तक देखिएगा। पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहली और ज़रूरी बात है, ज़रूरी टिप आपके लिए ये है गाइस कि अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है ना, बहुत बार ऐसा होता है कहीं पर बटर पेपर नहीं मिलता है। अगर आप विलेज एरिया में, रूरल एरियाज़ में रहते हैं तो बटर पेपर आसानी से नहीं मिलता है। तो आप क्या कर सकते हैं गाइस, इस तरह का वाइट जो पेपर आता है घर पे, वाइट जेरोक्स पेपर कह सकते हैं या किसी भी नोटबुक का जो वाइट पेपर होता है ना, वो यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ इसके ऊपर लाइन वगैरह नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए, या कुछ लिखा हुआ नहीं होना चाहिए। जेरोक्स पेपर भी आप इसे कह सकते हैं। तो इसे बस आपको लेना है और जिस तरह का आपका टिन है, स्टील का डब्बा है, जिसमें भी आप केक बनाने जा रहे हैं, उस तरह का आपको इसे इस तरह से कट करना है। तो बटर पेपर नहीं है गाइस तो ये ट्रिक आप ज़रूर आराम से यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल भी बटर पेपर की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग यही पेपर आराम से यूज़ कर सकते हैं। बस इसे तेल से थोड़ा सा ग्रीस करके यूज़ करना है। जैसे हम लोग नॉर्मल बटर पेपर को तेल लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से आपको इसी पेपर को भी तेल से ग्रीस करना है और बाद में ऊपर से बैटर डाल देना है। केक आपका बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, आराम से निकल कर आएगा। तो इस तरह से आप ये xerox white paper butter paper की जगह पर यूज़ कर सकते हैं। दूसरी टिप गाइज ये है कि अगर आपके पास बटर पेपर भी नहीं है और वाइट पेपर भी नहीं है तो आप किस तरह से केक को आराम से टिन से बाहर निकाल सकते हैं। और आपके पास टिन भी नहीं है तो आप इस तरह का स्टील का किसी भी तरह का डब्बा, टिफ़िन यूज़ कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, तेल को इस तरह से डब्बे को ग्रीस करना है और उसके बाद दो से तीन चम्मच इसमें मैदा चाहे डाल दो, नहीं तो गेहूं का आटा डाल दो, किसी भी तरह का फ्लोर आपको इसमें डाल देना है और बस इस तरह से इसके अंदर डस्टिंग करनी है और जो एक्स्ट्रा का मैदा या आटा होता है उसे आपको प्लेट में निकाल लेना है। इससे क्या होगा, जब भी आप इसमें बैटर डालेंगे तो एक आटे की परत इसमें जमी रहेगी और आपका जो केक है वो आराम से बाहर निकल कर आएगा। आप बिना बटर पेपर के ये आटे वाली ट्रिक ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तीसरी टिप हमारी यहाँ पर ये है कि अगर आपके पास बटर पेपर है, टिन है, सारी चीज़ें हैं, तो आपको इसे कट किस तरह से करना है। तो कई लोग इस तरह से फोल्डिंग वाले मेथड्स यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर हैं ना तो आपको क्या करना है, डब्बा आपको इसी तरह से जैसे सिंपल सीधा रखना है। कई लोग उल्टा भी ये टिन इसके ऊपर रख देते हैं और बटर पेपर है उसे कट कर लेते हैं। उससे ना आपका जो बटर पेपर है गाइस वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है साइज़ में। तो आपको क्या करना है, जहाँ पर बेस की साइड आती है सीधा आपको जो डब्बा है, जो टिन है आप लोग यूज़ कर रहे हैं वो बटर पेपर के ऊपर रख देना है और उसके बाद कैंची से या पेन से आप लोग निशान या मार्क्स लगा लीजिए, बाद में इस तरह से कट कीजिए। सिंपल सीधा डब्बा रखने से आपका बटर पेपर एकदम परफेक्ट साइज़ का कट हो जाता है। इसके बाद चौथी टिप हमारी है केक बेक करने के बारे में। तो जब भी आपके पास अवन नहीं होता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हम लोग baking वगैरह ज़्यादा नहीं करते हैं तो हमारे पास अवन वगैरह ओटीजी नहीं होता है। है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो आपको क्या करना है, आपके घर का कुकर, इस तरह का एल्यूमिनियम का मोटे तले वाला बर्तन आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे कुकर हो, कढ़ाई हो या किसी भी तरह का भारी हेवी बॉटम वाला पतीला आपको यहाँ पर यूज़ करना है। सिर्फ गाइस यहाँ पर स्टील का बर्तन या पतले तले वाला बर्तन आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि baking के टाइम में कम से कम आधा घंटा लग जाता है। आप चाहे कितना भी छोटा केक बना लो तो उसमें ना आपका जो पतले तले वाला बर्तन है वो जलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो आप हेवी बॉटम वाला जो कोई भी बर्तन है वो यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप इस तरह का एल्यूमिनियम का या किसी भी तरह का मोटे तले वाला भी बर्तन अगर यूज़ कर रहे हैं और अगर आपको डर है कि कहीं हमारा बर्तन जल ना जाए, तो आप लोग क्या कर सकते हैं सेफ्टी के लिए, ऐसे तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप ना जले आपका बर्तन ऐसा चाहते हैं तो आप इसमें आधा से एक कप के करीब नमक डाल सकते हैं। नमक नहीं है तो एकदम बारीक वाली जो रेत आती है वो भी इसमें डाल सकते हैं। इस तरह से स्प्रेड करके आपको डालनी है और बस इसके ऊपर स्टैंड रखकर आप आराम से अपना जो केक है उसे बेक कर सकते हैं। इसमें आपका बर्तन बिल्कुल भी नहीं जलेगा। इसके बाद की जो टिप है गाइस, अगर आप केक बहुत ही बढ़िया टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा चाहते हैं ना, तो सारी जो चीज़ें हैं जैसे मैदा हुआ, कोकोआ पाउडर हुई या चीनी वगैरह, सारी तेल हुआ, सारी चीज़ें जो आप लोग यूज़ कर रहे हैं केक बनाने के लिए एकदम फ्रेश यूज़ करनी है। जैसे बहुत ज़्यादा पुराना मैदा अगर आप यूज़ कर रहे हैं ना तो एकदम कड़वा सा स्मेल केक में लग सकता है या कड़वी टेस्ट भी आ सकती है, इसीलिए आपको सारी चीज़ें फ्रेश लेनी है तो आपका केक भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इसके बाद जो आप दही, दूध वगैरह जो लिक्विडी चीज़ें हैं वो यूज़ करते हैं केक बनाने के लिए, तो वो सारी चीज़ें आपको फ्रिज में की यूज़ नहीं करनी है। फ्रिज से आप उसे एक या डेढ़ घंटे के लिए बाहर निकाल लीजिए और उसके बाद यूज़ कीजिए, क्योंकि नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे सारी चीज़ें होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है केक अच्छा बनने के लिए। इसके बाद केक बनाने के लिए आप जो भी तेल वगैरह यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल भी अनफ्लेवर ऑयल होना चाहिए, रिफाइंड ऑयल होना चाहिए, क्योंकि इसमें अगर स्मेल होगा ना तो वही स्मेल आपके केक को लग जाएगा। तो आपको एकदम न्यूट्रल फ्लेवर वाला तेल यहाँ पर यूज़ करना है, उसमें किसी भी तरह की स्मेल नहीं होनी चाहिए। इसके बाद सारी जो चीज़ें होती है जैसे कि कोकोआ पाउडर, मैदा, चीनी वगैरह, वो आपको इस तरह से छान कर लेनी है गाइस। इससे आपका केक एकदम रुई जितना सॉफ्ट और हल्का होने में, जालीदार बनने में मदद होती है।
इसके बाद की जो टिप है गाइस, जो भी आप केक का बैटर बनाते हैं वो premix से हो या मैदे से, उसे बनाने के लिए चाहे तो आप पानी का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो दूध का भी। लेकिन जो premix होता है मार्केट वाला, उसमें नॉर्मली पानी ही यूज़ किया जाता है क्योंकि उसमें मिल्क कंटेंट होता है, यानी कि मिल्क पाउडर वगैरह ऐसी चीज़ें डाली होती है, तो उसमें आप पानी ही यूज़ कीजिए। अगर मैदे से केक बना रहे हैं तो आप पानी या दूध इसमें से किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं इस बैटर को तैयार करने के लिए। इसके बाद की टिप है, अगर आप नए हैं, बिगिनर हैं, अगर आपके पास baking पाउडर वगैरह बेकिंग सोडा नहीं है तो आप केक तैयार करते समय इनो पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे भी आप लोग परफेक्ट केक बना सकते हैं। इसके बाद की टिप है गाइस, जब भी आप बैटर बनाते हैं उसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, वो ना ही ज़्यादा पतली होनी चाहिए और ना ही गाढ़ी। केक बनाते समय आपको दो से तीन बार उसे इस तरह से टैप करना है ताकि उसमें से एक्स्ट्रा एयर निकल जाए और आपका जो केक है वो इवन तरीके से फूल जाए। इस तरह से कुकर में आप लोग देख सकते हैं, इस तरह से केक हम जब बनाते हैं तो उसे कुकर में ही नहीं रखना है, उसे बाहर निकाल कर रखना है और पूरी तरह से ठंडा होने देना है। जब भी आप लोग केक बनाते हैं, आइसिंग करते हैं, तो आप लोगों को शुगर सिरप चाहिए होता है। बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है कि जो शुगर सिरप है वो कितना डालना है क्वांटिटी में। तो आप अगर गाइस आधा किलो का केक बनाने जा रहे हैं या मैदे से अगर आप एक कप का मेजरमेंट लेते हैं ना और उसे आपको आइसिंग करनी है तो आपको 50 एम एल पानी लेना है, उसमें डाल देना है आपको दो चम्मच चीनी और चाहे तो आप दो से तीन ड्रॉप्स एसेंस भी डाल सकते हैं। और उसके बाद आपका ये शुगर सिरप तैयार हो जाता है। आप इसे आराम से केक में यूज़ कर सकते हैं, इससे आपका केक बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। इसके बाद की टिप है क्रीम के बारे में। जब भी आप लोग Whipped क्रीम तैयार करते हैं तो आपकी जो व्हिपिंग क्रीम होती है गाइस वो एकदम ठंडी होनी चाहिए, चिल्ड होनी चाहिए। मैं हमेशा ही बताती हूँ कि जितनी ठंडी आप लोग क्रीम यूज़ करेंगे गाइस उतनी ही परफेक्ट तरीके से आइसिंग हो जाती है, परफेक्ट डेकोरेशन हो जाता है, बिल्कुल भी वो मेल्ट नहीं होती है या उसमें दरारें या क्रैक्स भी नहीं आते हैं। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो उसका ही यूज़ करें क्योंकि उसी से ही एकदम परफेक्ट आइसिंग या परफेक्ट Whipped क्रीम तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर आपको Whipped क्रीम पूरे स्टेप पिक्स आने तक इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करनी है। इस तरह से इसका डिटेल वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके बाद की टिप है गाइस, अगर आप Doll Cake वगैरह बना रहे हैं तो Doll Cake आपको पता ही है, डॉल का जो फ्रॉक होता है वो पूरा ऊपर से भरा हुआ होता है। तो आपको क्या करना है, जब भी आप लोग अंदर से इस तरह से क्रीम लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में क्रीम बिल्कुल भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको ना पतला सा क्रम कोट केक को करना है क्योंकि बाद में हम लोग इसके ऊपर फ्लावर्स ही बनाने जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा क्रीम भी हमें नहीं लगेगी, हमारी क्रीम की भी बचत होगी और वो केक खाने में भी टेस्टी लगेगा क्योंकि ज़्यादा क्रीम अगर होती है ना तो वो खाने में भी केक अच्छा नहीं लगता है।
इसके बाद की टिप है, अगर आप इस तरह का चॉकलेट ड्रिपिंग वाला केक बनाना चाहते हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है या डार्क कंपाउंड चॉकलेट नहीं है, वाइट कंपाउंड चॉकलेट नहीं है गाइस, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, बस दो मिनट के अंदर अंदर आपका ये जो चॉकलेट गनाश है, चॉकलेट सॉस है, वो तैयार हो जाता है। यहाँ पर आपको बिल्कुल भी चॉकलेट वगैरह नहीं चाहिए होती है, आपको सिर्फ चाहिए होता है चॉकलेट सॉस या चॉकलेट सिरप। तो आपको यहाँ पर साइड में हर्शीज़ का चॉकलेट सिरप दिख रहा होगा, वो भी आप इस तरह की चॉकलेट ड्रिपिंग करने के लिए दो मिनट में यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल भी ये ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। तो अगर आपके पास कंपाउंड चॉकलेट वगैरह नहीं है तो आप इस तरीके की ये ट्रिक ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद की टिप ये है गाइस कि अगर आप केक के ऊपर नाम लिखना चाहते हैं, हैप्पी बर्थडे वगैरह लिखना चाहते हैं, तो आपको जो व्हिपिंग क्रीम है वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो व्हिप क्रीम होती है गाइस, उसमें आपको थोड़ा सा पानी मिलाना होता है, वो थोड़ी सी पतली होनी चाहिए, लिक्विड होगी तो ही आप अच्छी तरह से इस तरह से नाम वगैरह लिख सकते हैं। इसके ऊपर भी हम लोग एक डिटेल वीडियो बनाएंगे कि कैसे केक के ऊपर नाम वगैरह लिखा जाता है। तो आप व्हिप क्रीम का यूज़ करके इस तरह से केक के ऊपर आराम से नाम वगैरह लिख सकते हैं। इसके बाद की जो टिप है वो है आइसिंग के बारे में। जब भी हम लोग केक वगैरह तैयार करते हैं तो कई बार ऐसा होता है जो हमारी व्हिप क्रीम है वो ज़्यादा बीट हो जाती है और केक जब हम लोग डेकोरेट करते हैं तभी वो थोड़ी सी ड्राई होने लगती है, क्रैकी होने लगती है, उसके ऊपर कई बार क्रैक्स वगैरह भी आने लगते हैं। तो उस टाइम आप लोग क्या कर सकते हैं, ये जो इस तरह का केक का आइसिंग हो चुका है उसके ऊपर आप थोड़ा सा पानी स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे बॉटल होती है ना छोटी, उससे आप दो से तीन स्प्रे इसके ऊपर डाल दीजिए और बस इस तरह से पैलेट की मदद से घुमा लीजिए। उससे क्या होगा, आपकी जो क्रीम है उसका जो थोड़ा सा ड्राइनेस है वो ख़त्म हो जाएगा और आपकी क्रीम बिल्कुल भी क्रैक फ्री हो जाती है। अच्छी तरह से आप लोग आइसिंग कर सकते हैं। चाहे तो आप व्हिप क्रीम में भी थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं, नहीं तो केक के ऊपर अगर क्रैक्स आते हैं तो केक के ऊपर थोड़ा सा पानी स्प्रे करके उसे इस तरह से प्लेन बना सकते हैं। तो आज की ये मेरी सारी baking की tips और tricks आपको कैसी लगी गाइस मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। I hope आपको ये सारे अमेजिंग baking tips पसंद आए होंगे। अच्छी लगी है ये वीडियो, पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कमेंट शेयर और daawat चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.